So welcome back guys, आप सभी का मेरे चैनल पर फिर से स्वागत है। codingmesh में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम हार्डवेयर की सीरीज़ में दो दो या तीन न्यू टॉपिक्स देखेंगे जिसके बारे में आप सभी के साथ मैं डिस्कस करूंगा। वो टॉपिक है exclusive OR gate, exclusive NOR gate और बफर के बारे में। तो शुरू करते हैं। ये हमारी logisim स्क्रीन पर हम आ चुके हैं। अब हम शुरू करेंगे। यहाँ पर पिछली वीडियो में तो हमने वायरिंग के बारे में देख लिया था और इस वीडियो में हम देखेंगे यहाँ एक्स और गेट के बारे में, एक्स नॉर और कंट्रोल बफर और कंट्रोल inverter के बारे में। आ, पिछले वीडियो में हमने कुछ वायरिंग जो छोड़ के रखे थे वो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं और इस वीडियो में भी हम दो ओड पेरिटी और इवन पेरिटी के बारे में छोड़ रहे हैं, क्योंकि वो टॉपिक्स हम आगे जब इन दोनों को बनाएंगे ना तब आने वाले हैं। तो ओड पेरिटी और इवन पेरिटी के बारे में थोड़ा मतलब कि हाँ, मुझे आपको डीप में समझाना पड़ेगा कि क्या क्या चीज़ है वो और उसके बारे में एक्सप्लेन करना अलग से होगा, इसलिए मैं ओड पेरिटी और इवन पेरिटी का स्पेशली अलग से ही बनाने वाला हूँ पूरा का पूरा वीडियो। तो हम इन दोनों को अभी छोड़ रहे हैं। हम स्टार्टिंग करते हैं एक्स और गेट से। तो एक्स और गेट को हम पहले लेते हैं यहाँ पर। अब ये जो एक्स और गेट है, तो एक्स और गेट में हम आउट आउटपुट और इनपुट कैसे, मतलब कि उसका इनपुट और आउटपुट कैसे सेट होता है, कि जो पिछले वीडियो में देखा था कि ये जो है वो हमारे इनपुट्स रहेंगे। तो मैं फटाफट से यहाँ पर इनपुट रखता हूँ, फिर ये हमारा आउटपुट है। तो मैंने दो इनपुट ले लिए हैं। अभी तो एरर दिखाएगा क्योंकि कोई इनपुट नहीं है, अब आ गया। तो ये जो एक्स और गेट है वो हमें इनपुट और आउटपुट में क्या देगा, तो जब भी ये दोनों ज़ीरो वैल्यूज़ पर होंगे तो हमें आउटपुट ज़ीरो ही मिलेगा। जब भी ये दोनों वन वैल्यूज़ पे होंगे तब भी आउटपुट हमें ज़ीरो ही मिलेगा। दिखाता हूँ मैं आपको, दोनों जब वन होंगे तो ज़ीरो दे दिया। अब इन दोनों में से कोई एक ज़ीरो होगा तो वन दे देगा, अगर ये ज़ीरो हुआ तो वन दे दिया, अगर ये ज़ीरो हुआ तो भी वन दे दिया। मतलब कि ज़ीरो ज़ीरो पे ज़ीरो, ज़ीरो वन पे वन, वन ज़ीरो पे वन और वन वन पे ज़ीरो। तो अगर आपको इसका टेबल देखना है तो मैं आपको दिखाता हूँ। प्रोजेक्ट पे जाएंगे, फिर एनालाइज सर्किट करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये उसका सिंबल है ये वाला, और फिर ये ए और बी हमारे जो ये इनपुट है वो रहेंगे और आउटपुट में हमें एक्स दिया है, मतलब कि वो कोई भी रैंडमली वेरिएबल है उसने ले लिया है एक्स तरीक। अब टेबल देखते तो टेबल में मैंने जैसे बताया ज़ीरो ज़ीरो पे ज़ीरो है, ज़ीरो वन पे वन, वन ज़ीरो पे वन और वन वन पे ज़ीरो है। तो ये तो हो गई एक्स और गेट की बात। अब एक्स और गेट एक्सक्लूसिव गेट है। एक्सक्लूसिव गेट जो है वो बेसिक गेट से भी आप बना सकते हैं और जो यूनिवर्सल गेट है उसके थ्रू भी बना सकते हैं। वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि कैसे इन दोनों को बनाना है। अभी तो हम सिर्फ लेआउट का इंट्रो ले रहे हैं, इसलिए सारे Gates के बारे में थोड़ा-थोड़ा जानेंगे। फिर एक एक पर्टिकुलर के लिए हम एक एक वीडियोस बनाने वाले हैं, तो उसके लिए आपको डीपली समझ में आएगा कि ये क्या करता है और क्या चीज़ है। तो अभी हमने ये जाना ये है एक्स और गेट के बारे में। अब हम इसको हटा देते हैं कि एक्स और को हटाया, अब एक्स नॉर की बारी। तो एक्स और गेट जो है हमारा ये गेट, इसके आगे हम अगर नॉट गेट को लगा देते हैं, ऐसे नॉट गेट को लगा दिया, तो ये हमारा एक्स नॉर हो गया। मतलब कि सेम ही कंडीशन है उसकी कि जो एक्स और करता है ना उसका इन्वर्टेड, मतलब कि उसका जो अपोजिट होगा ना वो एक्स नॉर करेगा। अभी दिखाता हूँ मैं आपको, ये रख दिया दूसरा इनपुट, ये एक और आउटपुट। अब देखो वहाँ पर क्या था, दोनों ज़ीरो ज़ीरो थे तब हमें ज़ीरो दे रहा था, बट यहाँ पर क्या है, दोनों ज़ीरो ज़ीरो है तब वन दे रहा है, मतलब कि उसका उल्टा किया। अब इन दोनों में से किसी एक को मैं वन करूँगा तो वहाँ पर हमें वन मिल रहा था, बट इन दोनों में से अब यहाँ पर एक को वन करूँगा तो यहाँ पर हमें ज़ीरो मिलेगा, मतलब कि ये टोटली अपोजिट है उसका। तो देखते हैं हम उसके टेबल को देखते हैं डायरेक्ट कि ये देखो ये नोट का सिंबल लग गया यहाँ पर, और ये जो था वो सिमिलर ही है और की जैसा ही। और फिर यहाँ पर हम टेबल देखते हैं तो हो गया यहाँ पर उल्टा सब कुछ, ज़ीरो ज़ीरो पे वन हो गया, ज़ीरो वन पे ज़ीरो, वन ज़ीरो पे ज़ीरो, वन वन पे वन। तो ये था एक्स नॉर गेट। अब हम बात करते हैं आगे जो ऑड और इवन पेरिटी, ये डीपली एक्सप्लेन करना पड़ेगा, इसलिए मैंने आपको पहले बताया कि इसे मैं अभी स्किप कर रहा हूँ, बट आगे जाके मैं आपको समझा दूंगा कि क्या चीज़ है ये इवन और ऑड पेरिटी। अब हम कंट्रोल बफर के पास आते हैं। कंट्रोल बफर, अब नाम सुन के ही आपको थोड़ा आइडिया आ जाना चाहिए। पहले तो मैं बता देता हूँ कि बफर क्या चीज़ होती है। बफर जो रास्ता कह सकते हैं हम कि वे कि वो सीधा ही है, मतलब बीच में कोई रुकावट नहीं है, ऐसी चीज़ यानी कि बफर। अब उसमें कंट्रोल लगा दिया, मतलब कि हम उसको कंट्रोल करेंगे कि कब रास्ता बंद करना है कब। अब हम इसमें एग्जांपल ले ले तो रेलवे, रेलवे में जो हम रोड के बीच में से अगर रेलवे निकलती है तो हम वहाँ पर एक बंदी के लिए लगा देते हैं। जब रेलवे नहीं आती है तब वो ओपन रहता है, जब रेलवे आती है तब उसको क्लोज़ कर देते हैं ताकि कुछ एक्सीडेंट वगैरह कुछ ना हो, इसलिए। तो ये कंट्रोल बफर भी सेम वैसा ही काम करता है। अब देखिए मैं यहाँ पर अगर इनपुट डालूंगा, इनपुट मेरा ज़ीरो दूंगा और आउटपुट में मेरे को ये ज़ीरो देना चाहिए, बट ये नहीं देगा। क्यों नहीं दिया? क्योंकि यहाँ पर जो इस, इसका कंट्रोल है उसको हमने कुछ दिया ही नहीं है कि यहाँ पर हम अगर ज़ीरो देंगे तब भी ये कुछ नहीं देगा, मतलब कि क्रॉस दे दिया कि इसको समझ ही नहीं आ रहा कि मैं क्या दूँ। जब तक ये कंट्रोल बफर वन नहीं होता तब तक ये वैल्यू इसको पास नहीं करने देगा। जब ये ज़ीरो हो जाएगा तो ये वैल्यू रोक देगा कि अभी रास्ता आगे बंद है, तू मत जा आगे। और जैसे ही वन किया मतलब कि यहाँ से ये ओपन हो गया, तो ये सीधा वैल्यू इसको अंदर से पास कर देगा। अब यहाँ पर मैं वन करूँ, ज़ीरो करूँ, कुछ भी करूँ तो वो सीधे सीधा पास कर देगा। लेकिन यहाँ पर वन है और मैंने यहाँ पर इसको बंद कर दिया तो ये कुछ नहीं देगा, मतलब कि ये एक रास्ता जो है वो बंद कर देगा। तो ये बात हो गई कंट्रोल बफर की। इसका यूज़ जब आएंगे ना तब आपको क्लियरली आइडिया आएगा कि क्या चीज़ है। बट अभी भी मैंने आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में बता दिया कि ये कैसे काम करता है। कि मतलब कि आपको अगर इसको याद रखना है ना कंट्रोल बफर को, तो आपको रेलवे का जो फाटक है ना उसका एग्जांपल याद रखना है कि जब हम चाहिए रेलवे आती है तो हम फाटक को बंद कर देते हैं, और जब रेलवे चली जाती है तो फाटक को ओपन कर देते हैं। तो ये सही है कि ये फाटक का कंट्रोलर है, जब हमें इनपुट चाहिए तो हमें इसको वन कर देना है, जब नहीं चाहिए तब इसको ज़ीरो कर देना है। तो ये बेसिकली इसमें क्लॉक यूज़ करेंगे हम आगे जाके, क्योंकि कंट्रोल बफर जो है वो क्लॉक के बेस पे अच्छा चलता है, उसका परफॉर्मेंस अच्छा, क्योंकि हम बार बार तो यहाँ पर वन ज़ीरो वन ज़ीरो करने जाएंगे नहीं, क्लॉक जो है वो ऑटोमेटिक पल्स जनरेट करके इसको वन ज़ीरो वन ज़ीरो देती रहेगी, इसलिए ये कंट्रोल जो होता रहेगा। तो ये कंट्रोल बफर के बारे में हम इतना जानते हैं, फिर आगे और भी जाने वाले हैं अभी तो। फिर हम आते हैं कंट्रोल inverter के बारे में। अब ये जो बफर था ना उसका टोटली अपोजिट inverter होगा। अब नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि, तो इतना डीपली समझाने की ज़रूरत भी नहीं है कि हमने देखो ये दे दिया इनपुट दोनों को, यहाँ पर मैं वन ज़ीरो कुछ भी करूँगा कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा इसको, कुछ भी नहीं, ठीक है। अब मैंने इसको कंट्रोल दे दिया कि भाई तेरे को ज़ीरो दे दिया है, फिर भी नहीं देगा क्योंकि यहाँ फाटक बंद है ना। फाटक को हम वन देंगे तो हमें आउटपुट में क्या मिलेगा, यहाँ पर सोचिए, जी हाँ हमें यहाँ पर आउटपुट में ज़ीरो मिला है क्योंकि ये inverter है ना, आगे नोट लगा दिया है हमने। तो देखिए ये दे दिया हमने वन और ये क्या हुआ, यहाँ पर ज़ीरो हो गया। अब यहाँ पर हम ज़ीरो देंगे तो वन हो जाएगा, मतलब कि ये टोटली inverter हो गया। इन दोनों में अगर हमें इसमें से इसको बनाना है तो यहाँ पर नोट लगा दो, इसमें से इसको बनाना है तो यहाँ पर नोट लगा दो। देखिए इससे इसको वापस हम ले सकते हैं, कैसे दिखाता हूँ। बीच में एक नोट गेट को जोड़ देते हैं हम, हमने ये नोट को जोड़ दिया तो आप देख सकते हैं ऐसा हो गया। मतलब कि ये थोड़ा कन्फ्यूज़न वाला दिख रहा है, बट आपको समझना होगा कि ये सिमिलर इसके जैसा ही हो गया बफर। यहाँ पर इनपुट में वन दिया तो सीधा इन, मतलब कि ये इसका inverter है। आपको जैसे भी समझना है, ये जो काम करता है ना इसका अपोजिट ये करता है। ये कंट्रोलर चीज़ तो सेम ही रहेगी, सिर्फ इनपुट में चेंजेस होगा। जो इनपुट हम देंगे उसका अपोजिट देगा तो ये inverter हो जाएगा। अगर जो इनपुट दिया है उसका सिमिलर ही देगा कि वन है तो वन ही देगा, तो वो हो जाएगा हमारा कंट्रोल बफर। तो बस हम आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में हम मल्टीप्लेक्सर और यहाँ तक मैं आपको समझा दूंगा। फिर इसके बाद जो आने वाले हैं ना सारे के सारे, वो हमें खुद बनाने हैं। तो हम जैसे बनाएंगे ना वैसे हमें पता चलेगा कि वो काम कैसे करते हैं, ये एडर सबट्रैक्टर ये सारी चीज़ें काम कैसे करती है, वो सारी चीज़ें हम, ये इंट्रो ख़त्म हो जाएगा इसका पूरा लेआउट का नेक्स्ट वीडियो में। उसके बाद वाले वीडियो से हम शुरू करने वाले हैं पूरा का पूरा हमारा फर्स्ट जो बीट है वहाँ से शुरू करेंगे कि बीट क्या चीज़ है, फिर बाइट क्या है, वर्ड क्या है, ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और नेक्स्ट लेआउट में हम यहाँ पर जो ये सेक्शन दिख रहा है, सिलेक्शन या सिलेक्शन एज अ पिन लिखा है, आ, मैं सिलेक्शन एज अ एक्स और कर, एक्स नॉर करता हूँ। तो यहाँ पर जो ये आपको प्रॉपर्टीज़ दिख रही है, इसमें हम चेंजेस कैसे करने वाले वो सारे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जिससे ये पूरा हमारा एंड ऑफ लेआउट होगा। और उसके बाद हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में हम शुरू करेंगे एक छोटे से शुरुआत के साथ, जो होगी कंप्यूटर की बीट वन ज़ीरो जो हम कहते हैं, वो बीट एक्चुअल में होती क्या है, वो किससे बनती है, वो सारी मैं आपको नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में एकदम डीपली इंट्रोड्यूस कराऊंगा कि बीट चीज़ क्या है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, और thank you for आपने हमारी चैनल को ज्वाइन किया। और अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और चैनल में जो अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक भी करें और अपने दोस्तों को शेयर भी करें।